1200 प्लस हमारा जो है वैकेंसी है, तो कहीं ना कहीं वैकेंसी की संख्या कम है और आपको बेहतर वे में तैयारी करना पड़ेगा। तो आप सभी लोग के लिए मैं डेली बेस पे प्रैक्टिस सेट लेके आ रहा हूँ, एक प्लेटफार्म का, एक आपका ज्ञान बिंदु का। तो कहीं ना कहीं आप सेट को लगा के अपना रिवीजन कर सकते हैं और अपने कमियों को सुधार सकते हैं। डेली सुधारिए और देखिए कि आप कहाँ पे गलती कर रहे हैं और आपको कहाँ पे सुधारना चाहिए। तो 100 क्वेश्चन डेली लगाइए ताकि आपका रिवीजन हो और आप स्कोर भी अच्छा कर पाएँ। और मैंने Bihar SSC inter level का भी प्रैक्टिस सेट स्टार्ट कर दिया है, तो वहाँ से भी आप देख करके रिवीजन कर सकते हैं। वीडियो को शुरू करते हैं। आज का हमारा पहला प्रश्न क्या है देखते हैं। बोला कि हड़प्पा की खोज का श्रेय है दोस्तों किससे दिया जाता है? हड़प्पा की खोज का जो श्रेय है किससे दिया जाता है? तो इसका आंसर हम हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर डी, राय बहादुर दयाराम साहनी हो जाएगा। डी इसका सही आंसर हो जाएगा। ये कब खोज किया गया था? तो ये आपका वर्ष 1921 में। वही बात कर रहे हैं अब रा, राखाल बनर्जी के बारे में, तो मोहनजोदड़ो हो जाएगा जो कि 1922 में, वर्ष 1922 में। ठीक है, तो याद रखेंगे, भूलेंगे नहीं। शाक्य राजवंश के किस राजकुमार ने एक महान धर्म की स्थापना किया? एक महान धर्म की स्थापना किया, तो आंसर हमारा हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी सिद्धार्थ हो जाएगा। देखिए बुद्ध का बचपन का नाम सिद्धार्थ था और महावीर के पिता का नाम क्या था दोस्तों? सिद्धार्थ था। तो दोनों अलग अलग है। ठीक है, अगला हमारा है क्वेश्चन नंबर थ्री कि आधुनिक देवनागरी लिपि का प्राचीन रूप है, प्राचीन रूप है। अगर हम प्राचीन रूप की बात करते हैं तो ब्राह्मी हो जाएगा दोस्तों, ऑप्शन नंबर हमारा यहाँ पे बी सही आंसर हो जाएगा। देखिए अशोक का जो शिलालेख है दोस्तों मुख्यतः ब्राह्मी लिपि में है। अशोक के शिलालेख की जो लिपि है ब्राह्मी, खरोष्टी, ग्रीक और आर्माइक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से मालवा, गुजरात एवं महाराष्ट्र पर किस शासक ने पहली बार जीता? पहली बार जीता दोस्तों, तो इसका सही आंसर हमारा हो जाएगा चंद्रगुप्त मौर्य हो जाएगा। डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। देखिए चंद्रगुप्त मौर्य ने सबसे पहला युद्ध जो है आपका पश्चिमोत्तर भारत, सिंध और पंजाब के विरुद्ध लड़ा और सफलता भी हासिल किया था। ठीक है, आप इसको अच्छे से नोट कीजिएगा। और बात करेंगे हम चंद्रगुप्त का आध्यात्मिक गुरु कौन थे? तो भद्रबाहु थे। कौन थे? भद्रबाहु। इसमें मैथ्स का दिया गया है तो आराम से आप ग्रुप में ज्वाइन होकर बना सकते हैं। महमूद गजनवी का दरबारी इतिहासकार कौन था? अगर हम दरबारी इतिहासकार की बात करते हैं तो आप सभी को पता ही होगा, आंसर हमारा हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी उतबी जो है इसका सही उत्तर हो जाएगा। देखिए अलबरूनी ने किताब ए हिंद, किताब ए हिंद पुस्तक लिखा है अलबरूनी ने। ठीक है, और वही बात करते हैं कि हसन निजामी की बात करते हैं तो हसन निजामी जो है प्रारंभिक सल्तनत काल के इतिहासकार थे। भक्ति संस्कृति का भारत में पुनर्जन्म हुआ, भक्ति संस्कृति का भारत में पुनर्जन्म हुआ, तो इसका सही आंसर हमारा हो जाएगा पंद्रहवीं और सोलहवीं शताब्दी ईस्वी में। ऑप्शन नंबर दोस्तों हमारे यहाँ पे डी सही आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर सेवन का। अगला हमारा प्रश्न है कि हुमायूं एवं शेरशाह के बीच चौसा का युद्ध जो है कब हुआ था? अच्छा प्रश्न है, तो यह हुआ था पंद्रह सौ उनतालीस में दोस्तों, ऑप्शन नंबर हमारा यहाँ पे बी हो जाएगा। देखिए शेर खां द्वारा किए गए अचानक आक्रमण से हुमायूं की सेना में भगदड़ मच गई और हुमायूं दोस्तों इसमें जो है पराजित हो गया। और चौसा के युद्ध में जो है विजय के पश्चात शेर खां ने शेर शाह की उपाधि जो है धारण किया था। ठीक है, नोट कीजिएगा। अंग्रेजों ने अपनी प्रथम फैक्ट्री कहां पर स्थापित किया था? अंग्रेजों ने, अगर हम प्रथम फैक्ट्री की बात करते हैं तो सूरत हो जाएगा दोस्तों, ऑप्शन नंबर हमारा टेन का ए सही आंसर हो जाएगा। देखिए सोलह सौ तैंतीस ईस्वी में जो है अंग्रेजों ने पूर्वी भारत में अपना पहला व्यापारिक कारखाना उड़ीसा के हरिपुर और बालासोर में स्थापित किया था। नेक्स्ट है कि जब I S T यामोत्तर पर दोपहर होती है तब धरती पर एक अन्य स्थान पर लोग अपनी सुबह का छः बजे की चाय ले रहे होते हैं, उस स्थान का देशांतर क्या होगा? अगर हम उस स्थान के देशांतर की बात करते हैं तो सही आंसर हमारा हो जाएगा 90 डिग्री वेस्ट हो जाएगा दोस्तों। ऑप्शन नंबर हमारे यहाँ पे ग्यारह का डी सही आंसर हो जाएगा। देखिए वर्ष अठारह सौ चौरासी में, वर्ष अठारह सौ चौरासी में वाशिंगटन में संपन्न इंटरनेशनल मेरिडियन कॉन्फ्रेंस में एक सौ अस्सीवें यामोत्तर को अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा जो है दोस्तों निर्धारित किया गया था। नेक्स्ट हमारा प्रश्न है कि बोला है कि किसी स्थान की जलवायु को प्रभावित करने वाला सर्वाधिक महत्वपूर्ण तत्व कौन सा है? तो ये आपको हो जाएगा समुद्र तल से उसकी ऊंचाई। ऑप्शन नंबर हमारा बारह का ए हो जाएगा। उससे पहले आप सभी को बता दें, देखिए जिसको भी Bihar daroga का एग्जाम निकालना है, जिसको Bihar daroga का वर्दी लेना है, तो मेरे भाई तैयारी करना पड़ेगा। उसके लिए आपको मेहनत है कि भूपर्पटी का वह खंड जो अपनी जो अपनी स्थिति में ही रहा हो, जबकि इसके चारों ओर की जमीन बैठ गई हो, वह कहा जाता है क्या? तो उसको दोस्तों हम होस्ट कहते हैं। क्या कहते हैं? Host, option number A. अगला कि प्रसिद्ध पुस्तक एवरी वोट्स काउंट नामक पुस्तक के लेखक कौन है, बताइए। इसका आंसर हमारा हो जाएगा नवीन चावला। दोस्तों नवीन चावला, ऑप्शन नंबर हमारा यहाँ पे ए सही आंसर हो जाएगा। एक हमारा आता है मदर टेरेसा, तो इसके भी लेखक कौन है? नवीन चावला ही है। ये पॉइंट आप अच्छे से याद रखेंगे, भूलेंगे नहीं, ठीक है। अब आगे हम कुछ क्वेश्चन देख लेते हैं जो कि आपके लिए इंपॉर्टेंट है कि स्वेज नहर की लंबाई लगभग कितनी है। स्वेज नहर की जो लंबाई है लगभग में देखा जाए तो 168 किलोमीटर हो जाएगा दोस्तों। ऑप्शन नंबर हमारा यहाँ पे सी सही उत्तर हो जाएगा। देखिए स्वेज नहर भू भूमध्य सागर और लाल सागर के बीच स्थित है। भूमध्य सागर और लाल सागर के बीच में स्थित है और इस नहर को बनाने का जो काम है वर्ष अठारह सौ चौवन ईस्वी में फ्रांसीसी अभियंता जो कि फर्डिनेंड डी लेसेप्स द्वारा किया गया था और अठारह सौ अठारह सौ उनहत्तर ईस्वी में जो है ये बनकर तैयार हुआ था। नेक्स्ट हमारा है कि जनगणना वर्ष दो हज़ार ग्यारह के अनुसार देश की साक्षरता दर कितना प्रतिशत है? तो ये कितना परसेंट है? तो 74 परसेंट हो जाएगा दोस्तों, ऑप्शन नंबर बी सही आंसर हो जाएगा। क्रिकेट के यानी क्रिकेट में बल्ले की अधिकतम अनुमानतः लंबाई कितनी में से कितना होती है? तो सही आंसर हमारा सत्रह का हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी अड़तीस। निम्नलिखित नेताओं में से किसने जो है लीग ऑफ नेशंस के गठन में प्रमुख भूमिका निभाई? लीग ऑफ नेशंस, तो इसका आंसर हमारा हो जाएगा वुड्रो विल्सन हो जाएगा दोस्तों, ऑप्शन नंबर हमारा अठारह का बी सही आंसर हो जाएगा। देखिए वुड्रो विल्सन की बात करते हैं तो यूएसए के राष्ट्रपति थे जो लोक प्रशासन के जनक भी माना जाते थे उस टाइम। और अब बात करते हैं अब्राहम लिंकन के बारे में, तो अब्राहम लिंकन दोस्तों यूएसए में दास प्रथा को समाप्त किया था, यह भी पॉइंट आपको अच्छे से याद रखना है। अगला कि वह युक्ति जिसके द्वारा आंकड़ों को टेलीफोन के माध्यम से बाइनरी सिग्नलों की सहायता से भेजा जाता है और वो कहलाता है क्या?
तो वो दोस्तों आपका मोडेम हो जाएगा, मोडेम। ऑप्शन नंबर हमारा जो है 19 का ए सही हो जाएगा। जब सितार और बांसुरी पर एक ही स्वर बजाया जाए तो उनसे उत्पन्न ध्वनि का भेद निम्नलिखित में, में अंतर के कारण किया जा सकता है। सही आंसर हमारा हो जाएगा 20 का, केवल ध्वनि गुणता हो जाएगा दोस्तों। ऑप्शन नंबर हमारा यहाँ पे सी सही आंसर हो जाएगा। अगला है कि निम्न तापी इंजनों का अनुप्रयोग होता है, अनुप्रयोग होता है दोस्तों, तो देखिए ये आपका हो जाएगा रॉकेट प्रौद्योगिकी में, रॉकेट प्रौद्योगिकी में ऑप्शन नंबर हमारा 21 का सी सही उत्तर हो जाएगा। मोनोजाइट किस का अयस्क है? मोनोजाइट किसका अयस्क है? तो ये आपका हो जाएगा थोरियम का है। किसका दोस्तों? थोरियम का हो जाएगा। और थोरियम एक रेडियो सक्रिय धातु है, थोरियम एक रेडियो सक्रिय धातु है। निम्न लवणों में से सागरीय जल की लवणता में किसका अधिकतम योगदान है? किसका अधिकतम योगदान है? तो सोडियम क्लोराइड का, सोडियम क्लोराइड का ऑप्शन नंबर डी। इनमें से कौन कोलाइड नहीं है? इनमें से कौन कोलाइड नहीं है? तो आइसक्रीम दोस्तों कोलाइड नहीं है, बाकी दूध है, खून है और शहद भी एक तरीके से कोलाइड के रूप में आता है। आगे हमारा प्रश्न है कि छिछले हैंडपंप, हैंडपंप से पानी पीने वाले लोगों को नीचे लिखे गए सभी रोगों के होने का संभावना है सिवाय किसके? तो इसका सही आंसर हमारा दोस्तों 25 का हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, फ्लोरोसिस के कारण दोस्तों, मतलब फ्लोरोसिस नहीं होता है, बाकी हैजा, कामला और टाइफाइड ये सब हो सकता है। अगला है कि एक सरल लोलक में निम्न में से कौन सा परिवर्तन लाने से उसका आवर्तकाल बढ़ जाएगा? उसका आवर्तकाल बढ़ जाएगा तो लंबाई में वृद्धि, लंबाई में वृद्धि हो जाएगा दोस्तों, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा रोग बैक्टीरिया से होता है? इनमें से कौन सा रोग है जो बैक्टीरिया से होता है? तो तपेदिक हो जाएगा दोस्तों, तपेदिक ऑप्शन नंबर हमारा 27 का ए हो जाएगा। तपेदिक का कारण दोस्तों जीवाणु माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरक्लोसिस होता है, जो कि ऑप्शन नंबर ए राइट हो जाएगा। संविधान के यानी भारत के संविधान का प्रारूप तैयार करने वाले संविधान सभा के सदस्यों को बताना है। तो विभिन्न प्रांतों को यानी विभिन्न प्रांतों के विधानसभाओं द्वारा चुना गया। ऑप्शन नंबर जो है हमारा 28 का सी सही आंसर हो जाएगा। राज्य नीति निर्देशक सिद्धांतों को भारतीय संविधान में किए जाने का उद्देश्य क्या है? मतलब भारतीय संविधान में शामिल किए जाने का उद्देश्य पूछ रहा है। तो इसका आंसर हमारा हो जाएगा सामाजिक और आर्थिक प्रजातंत्र को स्थापित करना। सामाजिक और आर्थिक प्रजातंत्र को दोस्तों स्थापित करना, ऑप्शन नंबर हमारा उनतीस का डी हो जाएगा। ठीक है, वही बात करेंगे कि जो हमारा भाग चार है, भाग चार की बात करते हैं तो छत्तीस से लेकर के अनुच्छेद इक्यावन तक आपका दोस्तों वर्णित है। ठीक है, नेक्स्ट हमारा प्रश्न है कि आपातकाल पर विचार करने के लिए लोकसभा के न्यूनतम एक बटा दस सदस्य अध्यक्ष या राष्ट्रपति को सदन की बैठक अनिवार्य रूप से बुलाए जाने की लिखित मांग कर सकते हैं। ऐसी मांग की प्राप्ति के कितने दिनों के भीतर, कितने दिनों के भीतर सदन के अध्यक्ष या फिर राष्ट्रपति को विशेष बैठक बुलानी पड़ेगी? तो दोस्तों इसका सही आंसर हो जाएगा चौदह दिन, ऑप्शन नंबर हमारा बी हो जाएगा। नोट कीजिएगा, भूलिएगा नहीं।
आते हैं अगले प्रश्न पे कि राष्ट्रपति के उम्मीदवार के लिए क्या आवश्यक नहीं है। देखिए राष्ट्रपति के उम्मीदवार के लिए बात करते हैं तो वो अगर पढ़ा लिखा नहीं है तब भी वो चलेगा, लेकिन 35 वर्ष की आयु, आयु जो है होना चाहिए, सांसद चुने जाने योग्य रखता हो और देश का नागरिक भी होना चाहिए, तभी वो राष्ट्रपति बन सकता है। अगला है कि भारतीय संसद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक किस संबंध में होता है? ये कौन से संबंध में होता है? तो ये आपका हो जाएगा साधारण विधेयक हो जाएगा दोस्तों, ऑप्शन नंबर बत्तीस का सी सही उत्तर हो जाएगा। ठीक है, नोट कीजिएगा। भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद संवैधानिक विवाद में सर्वोच्च न्यायालय के अपीलीय क्षेत्राधिकार से संबंधित है? सही आंसर हमारा हो जाएगा अनुच्छेद 134 ए मिलाकर के अनुच्छेद 133 को पढ़ना, ऑप्शन नंबर सी। कौन सा व्याधि, कौन सी व्याधि है जिसमें इंसुलिन की कमी से रक्त में शर्करा की मात्रा बढ़ जाती है? आंसर क्या होगा? इसका आंसर हमारा हो जाएगा मधुमेह, ऑप्शन नंबर दोस्तों हमारा यहाँ पे बी सही आंसर हो जाएगा। आगे हमारा कि पीएच जो है संबंधित है किससे? पीएच, अगर हम पीएच की बात करते हैं तो हाइड्रोजन आयन की सांद्रता से दोस्तों, ऑप्शन नंबर हमारा यहाँ पे सी हो जाएगा। मानव आंख सर्वाधिक सुग्राही है, मानव आंख सर्वाधिक सेंसिटिव है, तो इसका आंसर हमारा हो जाएगा 36 नंबर का ऑप्शन नंबर बी, हरे प्रकाश के लिए, हरे प्रकाश के लिए ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। अगला है कि विख्यात ऑस्कर पुरस्कार निम्न संस्था द्वारा जो है प्रदान किया, यानी किसके, यानी कौन से संगठन या फिर संस्था के द्वारा यह आपका ऑस्कर पुरस्कार दिया जाता है? तो विज्ञान, कला एवं चलचित्र अकादमी, ऑप्शन नंबर दोस्तों हमारे यहाँ पे डी हो जाएगा। विश्व बौद्धिक संपदा संगठन डब्ल्यू I P O की स्थापना निम्न वर्ष में हुआ था। कौन से वर्ष में हुआ था ये आपका दोस्तों? तो देखिए ये आपका वर्ष उन्नीस सौ सड़सठ में हुआ था, ऑप्शन नंबर ए सही आंसर हो जाएगा। भारत सरकार ने प्रथम पेटेंट कानून की बात करते हैं तो वर्ष 1970 में किया था, वर्ष 1970 में किया था। अगला है कि बाउल लोक नृत्य शैली का कहाँ का प्रचलित है? बाउल लोक नृत्य, अगर हम बाउल की बात करते हैं तो ये कहाँ का लोक नृत्य है दोस्तों? तो पश्चिम बंगाल का हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए सही आंसर हो जाएगा। जैसे उड़ीसा का भी कुछ जान लेते हैं, जैसे उड़ीसा का आपका ओडिसी तो फेमस है ही, एक हमारा जो है सावरी होता है, घुमरा होता है, और ठीक है अमा होता है। और झारखंड की बात करते हैं तो सरहुल जट जटिन हो जाएगा, यानी सरहुल अलग है और जट जटिन जो है अलग है, ठीक है। और विदेशिया भी झारखंड का ही है। और वही बात करते हैं दोस्तों यहाँ पे हम कुछ जैसे छत्तीसगढ़ का जैसे पंडवानी हो जाएगा, डागला हो जाएगा और दीवारी हो जाएगा, ये सब हमारा जो है छत्तीसगढ़ का है। विश्व बैंक का नया लेखा वर्ष किस तिथि से शुरू होता है? तो ये कौन सी तिथि शुरू होता है? तो एक जुलाई से, जो कि ऑप्शन नंबर हमारा डी हो जाएगा। निम्न में से कौन सी नदी जो है उत्तर की दिशा में बहती है? देखिए उत्तर की दिशा में दोस्तों हमारा जो है चंबल नदी बहता है, ऑप्शन नंबर हमारा बी सही उत्तर हो जाएगा। निम्न में से कौन सा अंतर्राष्ट्रीय टेनिस टूर्नामेंट जो है घास के मैदान पर खेला जाता है? घास के मैदान पर खेलते हैं तो विमंडलन हो जाएगा दोस्तों, जो कि ऑप्शन नंबर हमारा बयालीस का बी सही आंसर हो जाएगा। विमंडलन जो है सभी ग्रैंड स्लैम टेनिस प्रतियोगिता में सबसे पुरानी है, सबसे पुराना है। अगला कि कन्फ्यूशियस, कन्फ्यूशियस धर्म के संस्थापक कौन थे?
तो आंसर आप अच्छे से याद रखेंगे, कुंग फूसू। कुंग फूसू दोस्तों ऑप्शन नंबर हमारा यहाँ पे क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा। कन्फ्यूशियस प्राचीन काल में चीन के महान दार्शनिक और शिक्षक थे। नेक्स्ट है कि प्रशासनिक अधिनियम का तात्पर्य है किससे? अगर हम प्रशासनिक अधिनियम की बात करते हैं तो उपयुक्त सभी हो जाएगा, जिसमें से संघ द्वारा पारित विधि, कार्यपालक द्वारा बनाया गया विधि या फिर समावेश, सरकारी संस्थाओं के प्रशासन से संबंधित विधि, ऑप्शन नंबर डी। आगे है कि किस आधार पर हड़प्पा सभ्यता का काल निर्धारण तेईस सौ पचास ईसा पूर्व से एवं और सत्रह सौ पचास ईसा पूर्व के मध्य जो है दोस्तों किया गया है। ये तो सभी को पता ही होगा, जो कि रेडियो कार्बन प्रशिक्षण सी फोर्टीन द्वारा। ऑप्शन नंबर दोस्तों हमारा जो है छियालीस का क्या हो जाएगा, सी सही आंसर हो जाएगा। आप इसको अच्छे से याद रखेंगे, भूलेंगे नहीं। आगे हमारा क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 47 मैथ्स का है, इसको हम छोड़ के आगे बढ़ेंगे। बोला कि वर्ष उन्नीस सौ उनहत्तर ईस्वी में इनमें से कौन सी घटना जो है नहीं घटा है? कौन सी घटना दोस्तों इसमें नहीं घटा है? तो देखिए एनसीईआरटी का गठन जो है दोस्तों उन्नीस सौ उनहत्तर में नहीं हुआ है, वर्ष उन्नीस सौ उनहत्तर में नहीं हुआ है। ये पॉइंट को आपको अच्छे से याद रखना है। एनसीईआरटी का जो गठन है दोस्तों वर्ष उन्नीस सौ, एक सेकेंड, वर्ष उन्नीस सौ इकसठ में हुआ है, ठीक है, वर्ष उन्नीस सौ इकसठ में। बाकी राजधानी एक्स का जो शुभारंभ है दोस्तों उन्नीस सौ उनहत्तर में हुआ है। इसरो का गठन उन्नीस सौ उनहत्तर में और मानव का चंद्रमा पर पहुंचना जो है यह भी आपका उन्नीस सौ उनहत्तर में ही हुआ है। अगला कि लक्षद्वीप और मिनिकॉय को कौन जोड़ता है? अगर हम लक्षद्वीप की बात करते हैं तो नौ डिग्री चैनल, ऑप्शन नंबर हमारा यहाँ पे बी सही आंसर हो जाएगा। और बात करेंगे हम आठ डिग्री चैनल, तो ये आपका हो जाएगा मालदीव और मिनिकॉय के मध्य स्थित है। ये पॉइंट आप अच्छे से याद रखेंगे। और वही अगर हम दस डिग्री की बात करते हैं तो छोटा अंडमान और कार निकोबार के मध्य स्थित है। अच्छे से सभी को नोट कीजिएगा। आगे हमारा है कि महात्मा गांधी का अंतरात अंतरात्मा रक्षक किसे कहा जाता है या फिर किसे कहा गया है? तो गोपाल कृष्ण गोखले को कहा गया है दोस्तों। ऑप्शन नंबर हमारा यहाँ पे डी सही आंसर हो जाएगा। अगला है सूची एक को सूची दो में जो है मिलान करना है, युद्ध दिया गया है और वर्ष दिया गया है। चलिए इसको मिला लेते हैं। बावन नंबर किस तरीके से क्या इसमें दिया गया है। देखिए बक्सर का युद्ध आपको हो जाएगा सत्रह सौ साठ में दोस्तों, और जो आपका बेदरा का युद्ध है ये आपका हो जाएगा सत्रह सौ उनसठ में। अंबूर की बात करते हैं तो सत्रह सौ उनचास और बांडीवास का हो जाएगा सत्रह सौ चौंसठ। ऑप्शन नंबर जो है बावन का हमारा सी सही आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में से कार्बन की मात्रा का सही अवरोही क्रम चुनिए। कार्बन की मात्रा का सही अवरोही क्रम की बात करते हैं तो कच्चा लोहा, ढलवा लोहा और मृद इस्पात, मृदु इस्पात हो जाएगा, जो कि ऑप्शन नंबर ए सही उत्तर हो जाएगा। निम्न में से कौन जो है सर्वाधिक स्थायी तत्व है? सर्वाधिक स्थायी तत्व है तो इसका आंसर हो जाएगा सीसा, ऑप्शन नंबर डी। देखिए सीसा का निष्कर्षण जो है मुख्यतः गेलना से किया जाता है। यह एक जो है उभयधर्मी धातु है। अगला, किसी कमरे में एक, एक कोने में सेंट की खुली खुली शीशी रख देने से उसकी खुशबू कमरे में सभी भागों में फैल जाती है, ऐसा किस कारण से होता है? ऐसा कौन से कारण से होता है? तो इसका उत्तर हो जाएगा विसरण, विसरण हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। मानव शरीर में विटामिन ए संचित रहता है।
तो आंसर हो जाएगा यकृत में, ऑप्शन नंबर ए। क्या है दोस्तों? विटामिन ए जो है आपका यकृत में होता है, जो कि ऑप्शन के हिसाब से हमारा ए सही हो जाएगा। यकृत से पित्त स्रावित होता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन क्या है, बोला कि पटना गोलघर की स्थापना जो है किसने किया था? अगर हम पटना गोलघर की स्थापना की बात करते हैं तो जॉन गास्टिन के द्वारा यह किया गया था। ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। ये किया कब गया था? देखिए गोलघर का निर्माण जो है कार्य की बात करते हैं सत्रह सौ छियासी में, सत्रह सौ छियासी में लॉर्ड कार्नवालिस के समय में हुआ था। गोलघर अनाज रखने के लिए दोस्तों बनाया गया था। किसके लिए? अनाज रखने के लिए बनाया गया था। अब यहाँ पर भी दोस्तों हमारा मिलान करके बताना है। चलिए इसको अच्छे से हम मिला लेते हैं। देखिए आंसर हमारा यहाँ पे बी होगा। अगर हम डब्ल्यू टी ओ की बात करते हैं तो बहुपक्षीय व्यापार वार्ता निकाय हो जाएगा। आईडीए की बात करते हैं तो सुलभ ऋणों की स्वीकृति हो जाएगा। आईएमएफ की बात करते हैं तो अल्प अवधि भुगतान शेष की समस्याओं के निदान के लिए जो है ऋण देना। और आईबीआरडी की बात करते हैं तो चौथे में जाएगा, जिसमें से पुनर्निर्माण और विकास के लिए उधार देने और ऋण लेने के लिए जो है सुविधा प्रदान करना। ठीक है, नोट कीजिएगा, भूलिएगा नहीं। आगे की पागल पंथ की स्थापना निम्न में से किसने किया था? पागल पंथ की स्थापना, तो इसका सही आंसर हमारा हो जाएगा करम शाह। ऑप्शन नंबर दोस्तों हमारा यहाँ पे उनसठ का डी सही आंसर हो जाएगा। निम्न में से किस भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अधिवेशन में जवाहरलाल नेहरू समाजवाद को भारत की समस्याओं को हल करने की कुंजी बताया है? आंसर हो जाएगा हमारा लखनऊ अधिवेशन दोस्तों, ऑप्शन नंबर हमारा यहाँ पे बी सही उत्तर हो जाएगा। नोट कीजिएगा, भूलिएगा नहीं। 1936 में, वर्ष 1936 ईस्वी में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अधिवेशन लखनऊ में हुआ था। ठीक है, चलिए नेक्स्ट हमारा है, बोला कि यारडंग बनने का प्रमुख कारण क्या है? यारडंग, तो इसका सही उत्तर हमारा हो जाएगा हवा का अपरदन। ऑप्शन नंबर इकसठ का सी सही उत्तर हो जाएगा। निम्न में से किस महाद्वीप को विज्ञान के लिए समर्पित महाद्वीप की संज्ञा जो है दिया गया है? आंसर हो जाएगा अंटार्कटिक महाद्वीप को दोस्तों, ऑप्शन नंबर हमारे यहाँ पे सी सही उत्तर हो जाएगा। ठीक है, नोट कीजिएगा। अंटार्कटिका महाद्वीप पर पहुंचने वाले प्रथम भारतीय कौन थे? लेफ्टिनेंट रामचरण थे। कौन थे? रामचरण। अगला है कि इरावती नदी को निम्न में से किस देश की जीवन धारा कहा जाता है? जीवन धारा कहते हैं। सही आंसर हमारा तिरसठ का हो जाएगा म्यांमार को दोस्तों, सी इसका सही उत्तर हो जाएगा। पंचगंगा नदी निम्न में से किसकी सहायक नदी है? अगर हम पंचगंगा की बात करते हैं तो ये आपका हो जाएगा कृष्णा। ऑप्शन नंबर दोस्तों हमारा जो है चौसठ का सी सही आंसर हो जाएगा। और कृष्णा नदी दोस्तों प्रायद्वीपीय भारत की दूसरी सबसे बड़ी नदी है। निम्न में से कौन सा द्वीप जो है लक्षद्वीप का सबसे बड़ा द्वीप है? लक्षद्वीप का सबसे बड़ा द्वीप कौन सा है? तो आंड्रेट द्वीप हो जाएगा दोस्तों, ऑप्शन नंबर सी। अगर हम बात करते हैं कवरती द्वीप, तो महा कवरती द्वीप जो है लक्षद्वीप की राजधानी है। और मिनिकॉय द्वीप आठ डिग्री चैनल के द्वारा मालदीव से अलग होता है। ठीक है, चलिए धात्विक खनिज निम्न में से किन चट्टानों में पाए जाते हैं? धात्विक खनिज, सही आंसर हमारा हो जाएगा आग्नेय चट्टान में दोस्तों, ऑप्शन नंबर सी सही आंसर हो जाएगा। आगे के निम्न में से किसे ऑर्गेनिक कृषि का जनक जो है माना जाता है? ऑर्गेनिक कृषि का जनक मानते हैं तो अल्बर्ट हावर्ड को मानते हैं दोस्तों, ऑप्शन नंबर हमारा ए सही उत्तर हो जाएगा। अब इसको समझिएगा अच्छे तरीके से कि बात करेंगे कि भारत में दसवीं पंचवर्षीय योजना के अंतिम चरण में ऑर्गेनिक खेती के उत्पादन, प्रोत्साहन और बाजार विकास हेतु जो है राष्ट्रीय ऑर्गेनिक खेती परियोजना जो है दोस्तों शुरू किया गया था। नेक्स्ट हमारा प्रश्न है कि लोकसभा में सदस्यों की अधिकतम संख्या जो है निर्धारित किया गया है, तो इसका सही आंसर हमारा देखिए हो जाएगा अड़सठ नंबर का पाँच सौ बावन सदस्य हो जाएगा दोस्तों, ऑप्शन नंबर सी सही उत्तर हो जाएगा। ठीक है, लोकसभा संसद का प्रथम या फिर निम्न सदन होता है। संघ लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष और सदस्यों का जो कार्यकाल होता है वो कितने वर्ष का होता है? तो इसका सही आंसर हमारा हो जाएगा दोस्तों छह वर्ष का होता है, जो कि डी इसका राइट आंसर हो जाएगा छह वर्ष का। वे कभी भी राष्ट्रपति को संबोधित कर त्यागपत्र दोस्तों दे सकते हैं। संघ की संपूर्ण कार्यपालिका शक्ति निहित होती है। संघ की संपूर्ण कार्यपालिका शक्ति निहित होती है किसमें? तो ये निहित होती है दोस्तों राष्ट्रपति में निहित होता है। ऑप्शन नंबर हमारा सेवेंटी का जो है बी सही आंसर हो जाएगा। वही बात करेंगे अनुच्छेद 74, तो इसके तहत राष्ट्रपति को सहायता एवं सलाह देने हेतु प्रधानमंत्री के नेतृत्व में दोस्तों एक मंत्री परिषद होता है। ठीक है, याद रखेंगे, भूलिएगा नहीं। निम्न में से किस ध्वनि तरंग का उपयोग जो है कीड़ों यानी कीड़ों को नष्ट करने में किया जाता है? जो कीड़ा होता है उसको नष्ट करने के लिए किया जाता है, तो पराश्रव्य तरंग हो जाएगा दोस्तों, ऑप्शन नंबर 71 का ए सही उत्तर हो जाएगा। ठीक है, बात करेंगे बीस हजार हर्ट्ज से अधिक आवृत्ति वाली तरंग को हम क्या कहते हैं? पराश्रव्य तरंग कहते हैं। पराश्रव्य तरंग बीस हजार हर्ट्ज। निम्न में से कौन सा तरंग जो है विद्युत चुंबकीय तरंग का उदाहरण है? विद्युत चुंबकीय तरंग का उदाहरण है। सही आंसर हमारा हो जाएगा 72 का ऑप्शन नंबर सी प्रकाश तरंग। प्रकाश तरंग हो जाएगा दोस्तों, आप इससे अच्छे से याद रखेंगे। निम्न में से कौन सी राशि जो है सदिश राशि का उदाहरण है? सदिश राशि का उदाहरण है, तो इसका आंसर हमारा हो जाएगा त्वरण, ऑप्शन नंबर सी। बाकी विद्युत धारा, दाब, तापमान, ये सब हमारा जो है अदिश राशि का एग्जाम्पल दिया गया है। निम्न में से कौन मूल मात्रक नहीं है? इनमें से हमारा कौन मूल मात्रक नहीं है? तो मीटर दोस्तों नहीं है, बाकी द्रव्यमान है, ताप है, पदार्थ की मात्रा जो है हमारा मूल मात्रक दिया गया है। देखिए मीटर दोस्तों लंबाई का मात्रक होता है, ये आपको पता ही होगा। ठीक है, अगला है कि कुफरी निम्न में से किस फसल की किस्म है? कुफरी, तो यह आपका हो जाएगा दोस्तों आलू का, ऑप्शन नंबर हमारा जो है 75 का बी हो जाएगा। कुफरी दोस्तों चिप्सोना प्रसंस्करण हेतु आलू की सबसे अच्छी किस्म है। ठीक है, इसमें चिप्स, फ्लैक्स, फ्रेंच फ्राइज ये सब दोस्तों आपको यहाँ पे तैयार किए जाते हैं। ठीक है, अगला है कि निम्न ग्रीन हाउस गैसों में से किस एक का उत्सर्जन जो है पूर्णतः मानव, मानवभिद जो है मानव, मानवोद्भवी होते हैं या फिर मानवोद्भवी हैं, तो ये आपका हो जाएगा क्लोरोफ्लोरोकार्बन, मतलब नुकसानदायक आप बोल सकते हैं, जो कि 76 का हमारा यहाँ पे सीएफसी हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट एक धारणीय विकास का आधार है, धारणीय विकास का आधार है, तो इसका उत्तर हमारा हो जाएगा पर्यावरणीय दृष्टिकोण, ऑप्शन नंबर 77 का ही हो जाएगा। देखिए धारणीय विकास संसाधनों के उपयोग का आदर्श मॉडल है और जो बताता है कि आर्थिक विकास के साथ साथ पर्यावरण को भी सुरक्षित रखना है। निम्न में से किस वर्ष जो है कृषि मूल्य आयोग की स्थापना किया गया है? कृषि मूल्य आयोग की स्थापना किया गया है तो वर्ष 1965 में, वर्ष 1965 में दोस्तों, ऑप्शन नंबर डी। निम्न में से किसके द्वारा जो है प्रथम पंचवर्षीय योजना का प्रारूप जो है दोस्तों तैयार किया गया है? सही आंसर हो जाएगा professor K N Raj, professor K N Raj. और यह योजना जो दोस्तों आपका दिखाया तो हैरोल्ड डोमर मॉडल पर आधारित है और यह आपका वर्ष उन्नीस सौ इक्यावन से इकसठ के बीच में था। और अगर हम दूसरा पंचवर्षीय की बात करते हैं, दूसरा पंचवर्षीय योजना, तो दूसरा पंचवर्षीय योजना की बात करते हैं तो छप्पन से लेकर के इकसठ और पीसी महालनोबिस मॉडल पर आधारित है। अगला है कि ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स किस अंतर्राष्ट्रीय संस्था द्वारा जो है जारी किया जाता है? ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स, तो ये जो आपका जारी होता है विश्व बौद्धिक संपदा संगठन के द्वारा, जो कि ऑप्शन नंबर हमारे यहाँ पे डी हो जाएगा। धार्मिक जनगणना 2011 के अनुसार हिंदुओं की सबसे अधिक हिस्सेदारी वाला राज्य जो है निम्न में से कौन सा है? तो निम्न में से कौन सा है बताइएगा। तो ये आपको हो जाएगा हिमाचल प्रदेश, ऑप्शन नंबर हमारा क्या हो जाएगा, सी सही आंसर हो जाएगा। देखिए हिमाचल प्रदेश राज्य की बात करते हैं तो अगर हिंदू की संख्या की बात करते हैं तो 95.2% है, मतलब बोल सकते हैं बहुत अधिक है। आगे हमारा है कि निम्न में से किस तिथि को भारत में राष्ट्रीय सुरक्षित मातृत्व दिवस दिवस दोस्तों मनाया गया है? मातृत्व दिवस जो है दोस्तों मनाया गया है, राष्ट्रीय सुरक्षित मातृत्व दिवस। तो ये हम मनाते हैं कौन से तारीख को? तो 11 अप्रैल को मनाते हैं, जो कि ऑप्शन नंबर हमारा यहाँ पे बी सही हो जाएगा। देखिए 2 अप्रैल को मनाते हैं दोस्तों आप, देखिए 2 अप्रैल को मनाते हैं, आप सभी को पता ही होगा, विश्व स्वास्थ्य दिवस के रूप में मनाते हैं। दो अप्रैल, सॉरी, दो अप्रैल को मनाते हैं विश्व ऑटिज्म दिवस, ऑटिज्म दिवस। 7 अप्रैल को मनाते हैं स्वास्थ्य दिवस, है ना। और 9 अप्रैल की बात करते हैं तो वीरता दिवस यानी शौर्य दिवस के रूप में मनाते हैं 9 अप्रैल को। केंद्रीय कृषि मंत्री द्वारा किस शहर में जो है एग्री यूनिफेस्ट का उद्घाटन किया गया है? आंसर हमारा हो जाएगा बेंगलुरु, ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। ये सब करंट अफेयर का है। मैंने देखिए स्पीडी का मास्टर वीडियो डाल दिया है, प्लस एडुटेरिया का भी डाल दिया है। देखिए आप इसको समझिएगा, आपका 2 या फिर 1 तारीख को स्पीडी का जो नया अपडेट आता है हर मंथ का, आपका मास्टर वीडियो आ जाता है, तो आप वहां से भी देख करके हर महीने अपडेट हो सकते हैं। केंद्रीय गृह मंत्रालय ने किस सुरक्षा बल में पूर्व अग्निवीरों के लिए 10% जो है आरक्षण की घोषणा किया है?
तो उत्तर हमारा हो जाएगा CISF, option number A. Haryana राज्य सरकार ने राज्य के पद्म विजेताओं की कितनी राशि की मासिक पेंशन देने की जो है घोषणा किया है? सही आंसर हमारा हो जाएगा दस हजार, ऑप्शन नंबर हमारा यहाँ पे बी सही हो जाएगा। अगला कि यूएस चैम्बर्स ऑफ कॉमर्स द्वारा जारी इंटरनेशनल आईवी इंडेक्स में भारत की रैंक क्या है? भारत की रैंकिंग क्या है? तो यह आपका हो जाएगा बयालीसवां दोस्तों, ऑप्शन नंबर बी सही उत्तर हो जाएगा। मार्कोनी अवार्ड द्वारा तेईस से किसे सम्मानित किया गया है? मार्कोनी अवार्ड, तो यह आपको हो जाएगा हरि बालकृष्णन, हरि बालकृष्णन। संयुक्त राष्ट्र उच्च स्तरीय राजनीति मंच का मेजबान शहर कौन सा है? अगर हम मेजबान की बात करते हैं तो यह आपका न्यूयॉर्क हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। पाकिस्तान का कार्यवाहक प्रधानमंत्री अगस्त 2023 में किसे जो है नियुक्त किया गया है? तो दोस्तों ये बनाया गया है किसे बताइएगा? तो अनवारुल, अनवारुल हक काकर, ऑप्शन नंबर ए। अगला सिंगापुर के टेली, टेली, टेलियोस टू नामक उपग्रह को किस प्रक्षेपण यान द्वारा जो है लॉन्च किया गया है? तो P S L V C fifty five, option number D. मार्च 2023 में पीएम मोदी ने भारत के किस राज्य में विश्व के सबसे लंबे रेलवे प्लेटफार्म का जो है उद्घाटन किया है? कर्नाटक हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी। फर्जी खबर फैलाने के आरोप में किस देश ने बीबीसी की मीडिया मान्यता को रद्द कर दिया है? तो इसका उत्तर हमारा हो जाएगा सीरिया, ऑप्शन नंबर हमारा डी हो जाएगा। जुलाई 2023 में दुनिया के पहली मानव रोबोट प्रेस कॉन्फ्रेंस का आयोजन जो है कहां पर किया गया है? तो यह किया गया है जेनीवा में। कहां पे? जेनीवा में। अगला कि सोलर अल्ट्रावायलेट इमेजिंग टेलीस्कोप किसके द्वारा जो है विकसित किया गया है? तो ये किया गया है आई you C double A हो जाएगा दोस्तों, ऑप्शन नंबर हमारा ए सही, सी क्या दिया गया है? सी है ना, हाँ सी है, इसका आंसर हो जाएगा। अगला है कि Ajay to Yogi, Ajay to Yogi Adityanath पुस्तक के लेखक कौन है? तो ये आपके हो जाएंगे Shantanu Gupta, Shantanu Gupta option number B. अप्रैल 2023 में चक्रवात इल्सा ने किस देश को जो है प्रभावित किया है? चक्रवात इल्सा, तो ये किया है दोस्तों ऑस्ट्रेलिया को, ऑप्शन नंबर डी। जून 2023 में प्रसिद्ध अंबुबाची मेला 2023 जो है कहाँ पर मनाया गया है? आंसर हो जाएगा असम, ऑप्शन नंबर दोस्तों हमारा ए सही आंसर हो जाएगा। ऑस्कर अवार्ड 2023 में सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का अवार्ड जो है किसने जीता है? तो ये आपका हो जाएगा Michelle Yeoh, Michelle Yeoh option number D. अगला किस आ, बोला कि स्विगिल, स्विगिल ऐप जो है किस संस्था द्वारा जो है लॉन्च किया गया है? तो ये लॉन्च किया गया है चुनाव आयोग के द्वारा, ऑप्शन नंबर ए। मार्च 2023 में पाँच दिवसीय जो कि याओसांग, याओसांग उत्सव किस राज्य में दोस्तों मनाया गया है? याओसांग उत्सव, तो ये मनाया गया है मणिपुर, ऑप्शन नंबर बी। दोस्तों सेट हमारा यही समाप्त होता है। वीडियो को लाइक करना है, शेयर करना है और ग्रुप में ज्वाइन होकर अपना सेट लगाना है, क्योंकि सेट लगाएंगे तभी आप स्कोर कर पाएंगे और Bihar daroga निकल पाएगा। अब अगला हमारा जो है।